विमेंस टीटूंटे विश्यूकप दोजार चौबिस में कुछ ऐसा हुआ जो आज तक नहीं हुआ था सौथ अफरिका विमेंस टीम ने ऑस्टेलिया को पहली बार नौक आउट्स में मात देते हुए दूसरी बार फाइनल में जगह बना ली है उस्टेलिया के अगर हम बात करते हैं कि वो इतनी खतरनाक टीम क्यों है तो इस आकड़े को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं उस्टेलिया की टीम विमेंस टीटूंटे विश्यूकप में पिछले 15 में से एक भी मुकाबला नहीं हारी थी लगातार 15 मुकाबला जीतने वाली उस्टेलिया विमेंस टीम अब साथ अफरीका के सामने हार गई है थोड़ा सा और पीछे अगर आपको ले चलें तो उस्टेलिया 2009 में अपना आखरी सेमिफाइनल मुकाबला हारी थी तो आप उस्टेलिया विमेंस टीम का T20 विश्योकब 2024 में धबदबे का अंदाजा लगा सकते हैं लेकिन साथ अफरीका विमेंस टीम ने इसको तोड़ दिया है चकना चूड किया है और घर का रास्ता दिखाया है कंगारूं को और अब फाइनल में जगए बना ली है वैसे साथ अफरीकन क्रिकेट की बात करें तो उनका पिछला 2-3 साल काफी अच्छा जा रहा है अगर आप पाएंगे तो 2022 में विमेंस टीम विश्योकब के फाइनल में पहुँची और 2024 में ही अब विमेंस टीम भी विश्योकब के फाइनल में पहुँच चुकी है साथ अफरीका के फाइनल में पहुचने के बाद उसकी जीत की उमीदे अब बढ़ गई है क्योंकि जिस तरह उन्होंने आउस्ट्रेलिया को 135 रन बना कर हराया है और 17.2 ओवर में डॉमिनेटिंग जीत हासल की है अब उनका confidence हाई होगा आपको बता दें कि उस्ट्रेलिया अपने ग्रुप में चार के चारों मुकाबले जीत कर पहुची थी इसी उस्ट्रेलियन टीम ने कुछ दिन पहले इंडियन विमेंस टीम को भी हराया था जो टीम सेमी फाइनल तक पहुँच सकती थी लेकि 9 रनों से मात दी थी और अब इनको खुद हार का सामना करना पड़ा है वैसे और विमेंस टीम का अगर देखा जाये तो चाहे विमेंस टीटिन टी वे शुक अप हो ओडियाई वे शुक अप हो या फिर लीग मैचेस ही क्यों ना हो हर मैच में और विमेंस टीम का दबदबा नजर आता है आपको क्या